देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर थ्री में ये कह रहे हैं तुम्हारे पास एक बॉल है जिसका डायमीटर गिवन है तुम्हारे पास 4.2 सेंटीमीटर्स, ठीक है। हमें इसका मास कैलकुलेट करना, डेंसिटी गिवन है, उसके लिए तुम्हें पहले वॉल्यूम चाहिए होगा, ठीक है। तो यहाँ पे पहले रेडियस निकालो, रेडियस कितना हो जाएगा 4.2 अपॉन टू, डायमीटर का आधा, ये हो जाएगा 2.1 सेंटीमीटर्स, ठीक है, क्लियर है। अब इसका वॉल्यूम निकालो तभी तुम्हारा मास आएगा, ठीक। ये हो जाएगा four by three pi r cube, four by three twenty two upon seven r cube, twenty one into two point one into two point one, ठीक है। <clears throat> तो देखो इसको मैं कर लेती हूँ, इसको मैंने टेन लिख लिया है ना नीचे से, उन दोनों को वैसे ही छोड़ दो अभी। तो देखो सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, सीधे चला गया तुम्हारा। अब देखो बच्चों ये कितना हो जाएगा एटी एट, ठीक है, और ट्वेंटी वन ट्वेंटी वन कितना होता है फोर फोर्टी वन होता है, ठीक है। लेकिन डेसिमल है वहाँ पे दोनों में पॉइंट्स है ना, तो दो के बाद लग जाएगा, ठीक। ये वाला भी ले लो तो ये हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट फोर फोर वन, ठीक है, क्लियर है। और तो कुछ नहीं जा रहा है ना, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो तो तुम्हारे पास आंसर कितना आ जाएगा, ये थ्री एट एट ज़ीरो एट, ठीक है। और डेसिमल कहाँ लगेगा तुम्हारा, एक दो तीन के बाद एक दो तीन यहाँ पर, तो ये आंसर विल बी इतना सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है, क्लियर है। ये क्या आया बच्चों, ये इसका वॉल्यूम आ गया, ठीक। अब तुमको अगर इसकी मास कैलकुलेट करना है तो हम क्या करेंगे, हमें पता है कि एक सेंटीमीटर स्क्वायर का जो वेट है, है ना, that is, this is your question number per centimetre cube, ठीक है, क्यूब है, उसका जो वेट है बच्चों वो वन कितना ग्राम से, एट पॉइंट नाइन ग्राम है। एक सेंटीमीटर क्यूब का जो वेट है वो एट पॉइंट नाइन ग्राम्स है, ठीक है, क्लियर है। मुझे अगर इतना वेट चाहिए होगा तो मैं इसका मास चाहिए तो मैं क्या करूँगी, इसको इसमें एट पॉइंट नाइन में मल्टीप्लाई कर दूंगी, नहीं करूँगी, ठीक है। <clears throat> तो देखो क्या लिखोगे तुम लोग, मास ऑफ 38.808 सेंटीमीटर क्यूब कितना हो जाएगा, 38.808 इंटू एट पॉइंट नाइन, ठीक है। इन दोनों को हम आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे, क्लियर है। तो चलो मल्टीप्लाई करके देखते हैं।
Eight point nine into thirty eight point eight zero eight, तो ये कितना हो जाएगा, एट नाइन ज़ार सेवेंटी टू आएगा टू, फिर ये हो जाएगा one nine three five four three. Decimal कितने के बाद लगेगा, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, डेसिमल लगेगा यहाँ पर तुम्हारा, ठीक है। तो आपका आंसर कितना हो जाएगा, थ्री फोर फाइव पॉइंट, इसको तुम फोर भी लिख सकते हो ग्राम्स, ठीक है, सही है। This will be your final answer, right. चाहो तो एग्जैक्ट छोड़ दो और चाहो तो ऐसा कर लो, ठीक है, क्लियर है। अब आ जाओ तुम इसके क्वेश्चन नंबर फोर पे।